देखिए दोस्तों, मेरा बाबू भिंडी तोड़ रहा है, इसको भिंडी की सब्ज़ी और रोटी खाना है तो देख सकते हैं अपने से तोड़ रहा है। मैं भी बोली कि जाओ सीखो, ये सब बच्चा लोग के हर काम में थोड़ा थोड़ा सिखाना चाहिए दोस्तों, ऐसा नहीं कहना चाहिए कि ये काम नहीं करवाएँगे, ये नहीं काम करवाएँगे। इसलिए मैं बोली कि जाओ करो, अगर तुम्हारा यही मन है तो। डर भी रहा है, तोड़ भी रहा है दोस्तों, देख सकते हैं। <laughs> उसी में छुप जा रहा है भिंडी में ही। देखिए दोस्तों, इतना भिंडी तोड़ के लाया है मेरा बाबू, देख सकते हैं इतना भिंडी। अब चलिए अब इसका सब्ज़ी बनाते हैं। आइए आप सब लोग भी खाइए मेरा बाबू का हाथ का तोड़ा हुआ भिंडी दोस्तों। देखिए इतना तोड़ के लाया है, इतना ही था भिंडी दोस्तों, लेकिन फिर भी हो जाएगा इतना भिंडी में नाश्ता में। भिंडी के सब्ज़ी और रोटी बनाना है तो चलिए आप लोग भी आइए, भिंडी के सब्ज़ी और रोटी बनाती हूँ, आइए आप लोग भी खाइए दोस्तों। चलिए मेरा बाबू का हाथ का तोड़ा हुआ भिंडी दोस्तों, आइए।
हेलो दोस्तों, यहाँ देखिए मैं सब्ज़ी बनाने लगी हूँ दोस्तों। सब्ज़ी और रोटी मैं साथ साथ पटापट बना लेती हूँ, तो फिर मैं आप लोग को दिखाती हूँ दोस्तों। और मतलब देखिए इतना ही इतना ही भिंडी था दोस्तों, तो मैं यहाँ पे बनाने लगी सब्ज़ी और रोटी दोनों साथ में ही दोस्तों, क्योंकि थोड़ा सा लेट भी हो गया था, बच्चे लोग को दोनों बाबू को भूख भी लग गया था। और सबसे बड़ी बात है कि एक बोल रहा था कि भिंडी की भुंजिया बनाइए, तो एक बोल रहा था कि भिंडी का सब्ज़ी बनाइए, तो इस चलते दोस्तों मैं एक ठोका आलू का भुंजिया बनाई एक बाबू के लिए, एक बाबू के लिए भिंडी का सब्जी बनाई। तो यहाँ पे बना लेती हूँ, तो मिलती हूँ।
मैं सब्जी और रोटी बना के दे दी, बाबू खाने लगा दोस्तों। इसका फेवरेट है भिंडी का सब्जी सूखा और रोटी। देखिए दोस्तों, देखिए इसका फेवरेट है, लेकिन दो ही रोटी खाता है, ज़्यादा नहीं खाता है दोस्तों, दो ही रोटी खाता है। नहा धोवा लिया, ब्रश करके उठा तो भिंडी तोड़ा, फिर ब्रश करके नहा धोवा लिया, नहा धोवा के नाश्ता कर रहा है। पेपर चल रहा है इन लोग के दोस्तों, तो आज नहीं था, कल पेपर था तो आज नहीं, आज सैटरडे है तो आज नहीं था, फिर संडे को, फिर मंडे को है, संडे को भी तो छुट्टी है, फिर मंडे को है दोस्तों। तो नहा धोवा के आराम से फिर नाश्ता ही करने लगा।
Hello friend, welcome my YouTube channel. आप सभी के चैनल pratibha sharma के चैनल में आप सभी को फिर से एक बार स्वागत है दोस्तों। दोस्तों देखिए मैं नाश्ता बना के नहा धोवा के पूजा पाठ करके रेडी हो गई दोस्तों। बच्चे लोग के नाश्ता वास्ता करवा दी दोस्तों। और दोस्तों बहुत सारे काम है, तीज की तैयारी करना, साफ सुथरा करना, बहुत सारा काम है दोस्तों।
तो आप लोग बने रहिए इसी तरह वीडियो में। आगे आगे क्या करती हूँ मैं दिखाती हूँ सारा हर चीज़ वीडियो में आप लोग को दोस्तों शेयर करती हूँ आप लोग के साथ वीडियो में दोस्तों। और हाँ दोस्तों, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों। अगर हमारे चैनल पर फ़र्स्ट बार आते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कीजिए दोस्तों, ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ तो आपके पास सबसे फ़र्स्ट नोटिफिकेशन चला जाए दोस्तों। और हाँ दोस्तों, मैं साथ साथ यहाँ पे खाना की भी तैयारी कर
उसके बाद दोस्तों देखिए मैं यहाँ पे फ्रिज साफ़ करने लगी दोस्तों, क्योंकि मैं सोची कि अगर कुछ पूजा का सामान रखना होगा, फल वगैरह चाहे कुछ भी रखना होगा तो साफ़ कर लेती हूँ। तो उतना ज़्यादा गंदा तो नहीं था, लेकिन फिर भी मैं इसको साफ़ कर रही हूँ कि चलो कुछ सब्ज़ी उब्जी रख देती हूँ। तो पूजा वूजा का सामान वामान रखना होगा तो दिक्कत हो जाएगी अगर खोआ हुआ मंगाऊँगी बनाने के लिए पड़किया तो। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैं निकाली नहीं हूँ पार्ट पार्ट, बस ऐसी ही उसको शैम्पूल से साफ़ करके और सूती कपड़ा से मैं पोंछ दूँगी। और ऐसे भी बहुत अच्छा से साफ़ हो जाता है दोस्तों। अगर आपका फ्रिज ज़्यादा गंदा नहीं है तो बार बार निकालना भी कोई ज़रूरी नहीं है। मैं तो ज़्यादा गंदा रहता है तभी मैं पार्ट पार्ट निकाल के खोल के धोती हूँ, नहीं तो मैं ऐसे भी साफ़ कर लेती हूँ। और आप लोग देख भी सकते हैं ज़्यादा उतना गंदा नहीं है फ्रिज, बस तीज के चलते मैं साफ़ कर रही हूँ, नहीं तो अभी उतना साफ़ करना कोई ज़रूरी नहीं था हमको। फिर तुरंत दुर्गा पूजा आ ही रहा है दोस्तों, उसमें भी साफ़ सुथरा करना ही होगा। तो मैं इसी चलते यहाँ पे ऐसे ही साफ़ कर दे रही हूँ। ऐसे भी बहुत अच्छा से साफ़ हो जाता है दोस्तों। मैं साफ़ करके आप लोग को एक बार दिखाऊँगी कि देखिएगा और बताइएगा कि साफ़ हुआ है कि नहीं हुआ है दोस्तों। उसके बाद मैं मतलब लगड़ ली, उसके बाद मैं देखिए यहाँ पे इस तरह के तौली लेके पोंछ रही हूँ। ऐसा तौली से पोंछने से बहुत अच्छा से पानी पोंछा जाता है दोस्तों। पानी पानी जैसा जमता नहीं है, अगर पानी जम जाता है तो दाग भी हो जाता है, दाग जैसा दिखता है, होता नहीं है दोस्तों। इस चलते मैं ऐसा तौली से पोंछ दे रही हूँ, शैम्पूल से लगड़ के उसके बाद पानी से भिंगा के तौली को और एक बार अच्छा से पोंछ दे रही हूँ। फिर उसके बाद सूखा कपड़ा से दूसरा तौली से पोंछ दूँगी दोस्तों। और बहुत अच्छा से साफ़ हो भी गया था फ्रिज दोस्तों। मैं आप लोग को दिखा रही हूँ साफ़ कर मतलब पोंछ पाछ के, आगे देखिएगा मैं दिखाती हूँ आप लोग को। तो फिर यही पोंछ के फिर मैं मिलती हूँ आप लोग से। बने रहिए इसी तरह हमारे चैनल पर दोस्तों, हमारे वीडियो पर, सॉरी दोस्तों हमारे वीडियो पर। हाँ दोस्तों, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए दोस्तों। अपने अपने दोस्तों में, अपने अपने रिश्तेदारों में वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए दोस्तों। मैं इस बात को बार बार बोलती हूँ दोस्तों, लेकिन फिर भी कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, पर क्या करूँ, आदत से मजबूर गाना नहीं है, बस वही हाल है कि बिना बोले रहा भी नहीं जाता है दोस्तों, बोल ही देती हूँ। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे कितना अच्छा से फ्रिज साफ़ हो गया मेरा, देख सकते हैं कितना अच्छा से फ्रिज साफ़ हो गया है। देखिए आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि हुआ है साफ़ या नहीं हुआ है दोस्तों, देख सकते हैं।
बहुत अच्छा से साफ़ हो गया था दोस्तों, बिना खोले भी बहुत अच्छा से साफ़ हो गया था। उसके बाद यहाँ पे देखिए जो जो बर्तन हमको पूजा की ज़रूरत थी वो बर्तन मैं यहाँ पे फिर धोने लगी दोस्तों, क्योंकि बिल्कुल टाइम नहीं है अब तीज के दोस्तों, एकदम नज़दीक टाइम बचा है। तो मैं सोची कि चलो ये सब काम जो मतलब है तो ये सब रख धो धो के रख दे रही हूँ, ताकि हमको उस दिन सिर्फ प्रसादी एक दिन पहले या दो दिन पहले ही बना लूँगी मैं दोस्तों, क्योंकि मैं अकेली हूँ, परेशान हो जाती हूँ, बच्चा को दिखना घर देखना बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ दोस्तों। तो अब मैं वीडियो को भी यहीं पे एंड कर रही हूँ दोस्तों, और हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। Bye bye.